इस अपता मैं खुद चंद शेकरजी से मिलने जेल जाओंगा हो सकता है कि अगले हपते हम वकीलों को ना लेकर जाएं लेकिन एक बार जब मेरी चंद शेकरजी से मलाकात होगी मेरे साथियों की और लड़ी उनके साथ मलाकात हुई है चर्चा हुई है उसके बाद हम पूरा एक सीनियर लॉयर का डेलीगेशन लेकर जेल में सेंद शेकरजी से मिलने जाएंगे क्योंकि एनसे के अंदर ऐसा प्रावधान है कि छे महीने तक कोड़ सुनता नहीं उनकी बाद तो यह बात हम वकीलों को समझाना चाहते हैं कि यह जो गैर कानूनी है गैर वाजिब है उसके बाद हम लोग इलाबाद हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में अप्रोच करेंगे यह हमारा कानूनी पक्ष है दूसरा हमने यह तैय किया है क्योंकि जिस सरकार ने एनसे लगाया है उत्रबदे सरकार ने लगाया हम लोग आने वाले दस दिन में या कैंसल कर सकते तो कैंसल करें उसको नहीं कर सकते तो कानून की लड़ाई तो है तीसरा यह है राजनिती में लोग तंत्र में लोग सिरों की भाशा समझते आपके बाद जितने सिरें उतनी बाद सुनते हैं तो उसके लिए भी हमारी तैयारी है पहला कदम हम यह करेंगे कि आ के बाद हम लोग आठ जनवरी को दिल्ली में एक बैठक करेंगे जिसमें हम ये फैसला लेंगे कि जनता का मोबिलाजेशन कैसे हो और सामाने भूकरताल से क्या सम्मान का मार्च पूरे देश में निकाला जाए तो ये भी हम लोग सोच सकते हैं तो मुझे लगता है कि हम लोग कौं जिसको कहते हैं लौग हॉल तो हम लंबी लडाई के लिए तयार हैं अब इस लंबी लडाई में तो जो करना हो गरेंगे और हम ने ये भी कहा है member of parliament ml को भी हमने कहा है यदि वह comment में और विधान सवा में अगर नहीं उठाते हैं तो मैं आपको बता सकता हूं दावे से कि सारे नहीं तो कंसे कम 50 फीसदी दलित ML और आदिवासी ML और 50 फीसदी दलित MP और दलित ML वो विधान सवार पारलेमेंट में लौट के नहीं आएंगे भारती देश को आजाद हुए 70 वर्स हो गए 70 वर्स के बाव जोदी में हम आराम से बिधर मार्च के और हम मलग इतने डरे हुए रहेंगे तो आगे भी मलग की इसी तरीके डरना होगा क्या देखे क्या है कि बाबा साथ डॉक्टर अमिडगर ने 18 मार्च 1956 को आगरा में एक भाशन दिया था उसमें उन्होंने कई बाते गई थी लेकिन एक बात जो कही थी उसके बारे में लोग नहीं जानते हैं मैं उस बात के बारे में जिकर करना चाहता हूँ मैं बाबा साथ डॉक्टर अमिडगर ने ये कहा था कि मैं अपने गाउं के लोगों के लिए बहुत कुछ करना चाहता था लेकिन मैं नहीं कर पाया लेकिन अब के बाद मैं केवल और केवल गाउं वाले लोगों के लिए काम करूँगा और मैं ये बताना चाहता हूं कि अभी भी जो दलितों का अंदोलन है वो दलितों के शेहरी मध्यम वर्ग के हाथ में है और शेहरी मध्यम वर्ग को आठ घंटे के बाद आराम चाहिए राश्टिय दलित महासवा आदिवास यदिकार आंदोलने जो तारिस अंगटन मंच पर जो है ये शेहर के आंदोलन नहीं है, शेहर के संगठन नहीं है, गाउं के हैं, हम गाउं में जरूरत पड़ेगी, कोई अगर हमारे कोई ईट मारेगा तो पत्थर तो हमारे हाथ में भी आ सकता है धन्यवाद